Welcome to edujosh. edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग 7 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन देखेंगे। इस वीडियो में Current Affairs के साथ साथ आपको स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस भी कवर कराए जाते हैं। जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बताए जाते हैं उसका एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताया जाता है, यानी डिटेल में आपको वो सारी चीज़ें बताई जाती हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। इसके अलावा Current Affairs का रिवीजन कराया जाता है। तो डेली 10 से 15 मिनट का समय निकाल कर इस वीडियो को ज़रूर देखा करें। शुरुआत करेंगे हमारे डेली मोटिवेशनल कोट से। हासिल होगी मंजिल भी, तू तैयारी करके तो देख, आग लगेगी फिर सीने में, तू चिंगारी बन के तो देख। तो आप सबको चिंगारी बनना और चिंगारी बनाना हमारा यानी edujosh का काम है। edujosh एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना होगा, जिस पर आपको पीडीएफ मिलती है, हमारी कई सारी बुक्स मिल जाती हैं। इसके अलावा वहाँ पर आपको डेली क्विज मिल जाता है। क्विज के अंदर आपको रैंक फीचर मिलता है, ऑल इंडिया में आपका रैंक कितना आया, क्विज अपीयर होने के बाद क्विज अटेम्प्ट करते हैं आप तो तुरंत इंस्टेंट रिजल्ट आपको मिलता है। उस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन भी मिलता है, जो क्वेश्चन आप देखना चाहें हर क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगा। इसके अलावा कितने क्वेश्चन सही कितने गलत, पूरा एनालिसिस आपको मिलेगा। 1 लाख से ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया हुआ है। लेटेस्ट वर्जन 5 दिसंबर 2021 को अपडेट किया गया था। शुरुआत करेंगे कल के चिंगारी प्रश्न से। कल के चिंगारी प्रश्न का आंसर देखेंगे। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया, हमने ये सवाल पूछा था, तो आंसर होगा अलका मित्तल। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अब आज के Current Affairs देख लीजिए। प्रतिवर्ष विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया जाता है? World day for war orphans. ठीक है, ये कब मनाया जाता है? 6 जनवरी को, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। हर साल 6 जनवरी को युद्ध के अनाथों का विश्व दिवस मनाया जाता है। यह दिवस उन बच्चों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है जो युद्ध के कारण अनाथ हो गए हैं। इस दिन का मुख्य उद्देश्य अनाथ बच्चों की भावनात्मक, सामाजिक और शारीरिक चुनौतियों को उजागर करना है। यूनिसेफ के अनुसार 18 वर्ष से कम उम्र का बच्चा जिसने एक या दोनों माता-पिता खो दिए, यानी जिसके एक यानी माता-पिता या सिर्फ माता, ठीक है, तो एक या दोनों, ये इसलिए यहाँ पर ये टर्म यूज हुआ है, जिसने अपने एक यानी माता या पिता या दोनों को खो दिया है उसे अनाथ माना जाता है। Current Affairs रिवीजन में याद रखना है, हाल ही में कैथरीन रसेल को यूनिसेफ के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। यूनिसेफ के प्रमुख कौन बने हैं? Catherine Russell. UNICEF की स्थापना कब हुई थी? 11 दिसंबर 1946 को, और इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क, अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, 28 फरवरी को मनाया जाता है। हाल ही में केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की विषय वस्तु का शुभारंभ किया है। 2022 के लिए इसकी जो थीम है, integrated approach in S N T for sustainable future.
राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यानी नेशनल साइंस डे हर साल 28 फरवरी को मनाया जाता है। इस दिन सर सी वी रमन ने रमन प्रभाव की खोज की घोषणा की थी, जिसके लिए उन्हें 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, भारत सरकार ने 1986 में 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में नामित किया था और तब से हम लोग 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसने फोटो पत्रकारिता श्रेणी में रामनाथ गोयंका पुरस्कार जीता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, जीशान ए लतीफ। हाल ही में जीशान ए लतीफ ने एनआरसी संघर्षों के दस्तावेजीकरण के लिए फोटो पत्रकारिता श्रेणी में रामनाथ गोयंका पुरस्कार जीता है। उन्होंने अपने फोटो निबंध के लिए यह पुरस्कार जीता है, जिसमें उन लोगों की दुर्दशा शामिल है जिन्हें राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर यानी एनआरसी में शामिल नहीं किया गया था। रामनाथ गोयंका पुरस्कार के बारे में जान लीजिए, यह पत्रकारिता के क्षेत्र में 2006 से दिया जा रहा है। यह रामनाथ गोयनका की याद में दिया जाता है। यह प्रिंट पत्रकारिता के साथ साथ प्रसारण पत्रकारिता के लिए भी दिया जाता है। Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में अनिल प्रकाश जोशी को सामाजिक न्याय 2021 के लिए मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला 102वां देश बन गया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, एंटीगुआ और बारबुडा। यहाँ पर याद रखना है आपको, कैरिबियाई राष्ट्र एंटीगुआ और बारबुडा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए में शामिल होने वाला 102वां देश बन गया है। एंटीगुआ और बारबुडा के प्रधानमंत्री गैस्टन ब्राउन ने भारतीय उच्चायुक्त डॉक्टर के जे श्रीनिवासन श्रीनिवास की उपस्थिति में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, आईएसए की शुरुआत भारत और फ्रांस ने साल 2015 में की थी। यह सौर ऊर्जा प्रौद्योगिकी की बढ़ती तैनाती के लिए एक क्रिया उन्मुख सदस्य संचालित सहयोगी मंच है। Current Affairs रिवीजन में याद रखना है, हाल ही में अमेरिका इंटरनेशनल सोलर अलियांस यानी आईएसए के ढांचे के समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला 101वां देश बना है। तो 101वां देश कौन बना? अमेरिका बना, ठीक है। और उसी तरह से यहाँ पर याद रखना है आपको कि आईएसए गठबंधन में शामिल होने वाला 102वां देश एंटीगुआ और बारबुडा बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्तारा एयरलाइंस ने किसे नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ बनाया है? विस्तारा एयरलाइंस ने किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है Vinod Kannan, option A correct answer होगा। हाल ही में विस्तारा एयरलाइंस ने विनोद कन्नन को नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ बनाया है। उन्होंने लेस्ली थंग का स्थान लिया है। Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, विनय कुमार त्रिपाठी को रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष और सीईओ बनाया गया है। काफी इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा। अतुल कुमार गोयल को पंजाब नेशनल बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। बलदेव प्रकाश को जम्मू और कश्मीर बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। पराग अग्रवाल को ट्विटर का नया सीईओ बनाया गया है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, टॉप लेवल क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंजम किस राज्य का पहला बाल विवाह मुक्त जिला बना है? गंजम एक जिला है और वो किस राज्य का जिला है जो कि पहला बाल विवाह मुक्त जिला बना है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ओडिशा। बाल विवाह से बुरी तरह प्रभावित गंजम जिला ओडिशा का पहला बाल विवाह मुक्त जिला बन गया है। जिला प्रशासन ने 2020 और 2021 में हुई सभी शादियों की विस्तृत जानकारी एकत्र करके यानी इकट्ठा करके इसे बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया है। जिला प्रशासन ने बाल विवाह की समस्या को समाप्त करने के लिए कई पहल की शुरुआत की है। इसने बाल विवाह की घटना को की सूचना देने पर इनाम के तौर पर पाँच हज़ार रुपये जो दिए जाते थे उसको बढ़ाकर पचास हज़ार कर दिया है। यानी कि अगर कहीं पर बाल विवाह की घटना देखने को मिलती है और उसकी सूचना कोई देता है तो उसको जो पहले पाँच हज़ार रुपये मिलता था अब वो पचास हज़ार रुपये कर दिया गया है। Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, हाल ही में सरकार ने महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु 18 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष करने के लिए एक कानून का प्रस्ताव पारित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अगले पाँच वर्षों के लिए स्टूडेंट स्टार्टअप्स और इनोवेशन पॉलिसी 2.0 लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी गुजरात। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने अगले पाँच वर्षों के लिए स्टूडेंट स्टार्टअप्स और इनोवेशन पॉलिसी 2.0 SSIP 2.0 लॉन्च की है। नीति में राज्य के सभी विश्वविद्यालय में सक्रिय नवाचार और इंक्यूबेशन केंद्रों की स्थापना का प्रावधान है। नीति का लक्ष्य 1000 उच्च शिक्षा संस्थानों और नवाचार और उद्यमिता के 10,000 स्कूलों में 50 लाख छात्रों को शामिल करना है। गुजरात यह भारत का सबसे लंबा तटीय राज्य है। ये गुजरात के बारे में हमने जाना, स्टैटिक जीके में ध्यान रखिएगा इसको। और इसके बाद राज्यपाल की बात अगर करें गुजरात में तो आचार्य देवव्रत यहाँ के राज्यपाल हैं। गुजरात में गिर राष्ट्रीय उद्यान, वंसदा राष्ट्रीय उद्यान, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य और मरीन राष्ट्रीय उद्यान स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उजाला योजना को कितने वर्ष यानी कितने साल पूरे हो गए हैं? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, सात साल पूरे हो गए हैं। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना है आपको कि हाल ही में बिजली मंत्रालय ने अपने प्रमुख उन्नत Jyoti by affordable LED for all यानी उजाला कार्यक्रम के अंतर्गत एलईडी लाइटों के वितरण और बिक्री के सात साल सफलतापूर्वक जो है वो पूरे कर लिए हैं। इस योजना के तहत देश के लगभग हर राज्य में पीले बल्ब, जो पहले चलता था पीला बल्ब, उस बल्ब की जगह पर जो है वो अब किफ़ायती एलईडी बल्ब के इस्तेमाल के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। इसमें लोगों को केवल दस रुपये में एलईडी बल्ब दिया जाता है। उजाला पहल दुनिया का सबसे बड़ा शून्य सब्सिडी वाला घरेलू प्रकाश कार्यक्रम है, जिसमें 78 करोड़ से अधिक एलईडी देश भर में वितरित किए जा चुके हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट में याद रखिएगा, उजाला कार्यक्रम की शुरुआत साल 2015 में की गई थी। उजाला घरेलू कुशल प्रकाश कार्यक्रम DELP पर आधारित विद्युत मंत्रालय के अधीन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने किस महिला क्रिकेटर को बैंक का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ठीक है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने किस महिला क्रिकेटर को अपने बैंक का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, शेफाली वर्मा। हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा यानी बीओबी ने भारतीय महिला क्रिकेटर शेफाली वर्मा को बैंक का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। शेफाली वर्मा एक सत्रह वर्षीय युवा क्रिकेटर हैं जो रोहतक हरियाणा की रहने वाली हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में जानिए, इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर वडोदरा गुजरात में है। इसके एमडी और सीईओ संजीव चड्ढा हैं। समामेलित बैंक यानी इसके अंदर जो शामिल बैंक है वो है देना बैंक और विजया बैंक। 2019 में इसको इसमें शामिल किया गया था। Current Affairs रिवीजन में याद रखिएगा, 2019 में 15 साल की उम्र में शेफाली वर्मा ने भारत के लिए महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में खेलने वाली सबसे कम उम्र की क्रिकेटर बन गई। ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ममता बियॉन्ड 2021 नामक पुस्तक के लेखक कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जयंत घोषाल। अब बारी है आज के एक्स्ट्रा खुराक की। यहाँ पर पांच सवाल आपसे रोजाना पूछे जाते हैं। वीडियो को रोक करके आंसर देने का प्रयास कीजिए और हमारे आंसर से मिलान कीजिए। एक एक करके हम लोग क्वेश्चन और आंसर देखते हैं। रेबीज की टीके की खोज जो है वो किसने की थी? रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? लुई पाश्चर ने की थी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो इसका आंसर होगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? इसका आंसर हो जाएगा विटामिन ए। ठीक है, किससे? Vitamin A. कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो ये मिलता है विटामिन सी। और इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह, जिसको हम लोग डायबिटीज भी कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है चिंगारी प्रश्न, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना होता है। आज सवाल पूछा गया है, तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैप को छूने वाली पहली कंपनी कौन बन गई है? तीन ट्रिलियन मार्केट कैपिटल को, यानी तीन ट्रिलियन डॉलर है ये, तीन ट्रिलियन डॉलर को जो है मार्केट कैप को यानी कैपिटल को छूने वाली पहली कंपनी कौन बन गई है? चार ऑप्शंस हैं, कल ही हमने आपको ये सवाल बताया था, तो जो भी करेक्ट आंसर है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much. आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।